हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए Lauki ka rayta लेकर आई हूँ। आप देख सकते हैं ये दिखने में कितना अच्छा है, तो आप सोचिए जब ये दिखने में इतना अच्छा है तो खाने में कितना अच्छा होगा। फ्रेंड्स, लौकी के रायते कई तरीके से बनाए जाते हैं, लेकिन मेरा तरीका बिल्कुल अलग है Lauki ka rayta बनाने का। देखिए, मैंने लौकी को अच्छे से धो के इसको छील लिया है। छीलने के बाद अब मैं इसको दो पीसेस में कट कर लूँगी और कट करने के बाद फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, इसको करेंगे कद्दूकस। फ्रेंड्स, कई लोग इसको बारीक कट करके फिर इसको उबाल कर फिर बनाते हैं Lauki ka rayta, लेकिन वो उतना टेस्टी नहीं बन, बनता है। एक तो लौकी में वैसे ही पानी होता है और जब हम इसको उबालेंगे तो और पानी हो जाता है वो बिल्कुल, फिर हम जब दही में डालते हैं बिल्कुल पानी पानी जैसा हो जाता है, उतना टेस्टी नहीं बनता है। तो आप देख सकती हैं मैंने लौकी को कट करके अब मैं इसको कद्दूकस कर लूँगी। दोनों पीसेस को मैं अच्छे से कद्दूकस कर लूँगी। फ्रेंड्स, कद्दूकस करने से एक ये फ़ायदा होगा, आप इसको जब खाएंगे मुंह में जाएगा आपके ये पीसेस बिल्कुल नरम हो जाएगा और हम इसको थोड़ा सा छौंका लगा देंगे तो बिल्कुल आप देखिए बिल्कुल नरम हो जाएगा, मुंह में घुलने वाला Lauki ka rayta आपका बनके तैयार होगा। अब मैंने कढ़ाई ले ली है, लोहे की ली है, आप कोई भी कढ़ाई ले सकती हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा ऑयल डाला है। ऑयल डालने के बाद फ्रेंड, जो हमने कद्दूकस करके अपना लौकी रखा था उस लौकियों को हम डाल देंगे कढ़ाई में। सारे लौकी को हम डाल देंगे। लौकी डालने के बाद फ्रेंड्स इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक, बस हमें दो ही चीज़ें ऐड करनी है और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स बस इसमें और कुछ नहीं डालना और पानी वगैरह इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि लौकी में तो वैसे ही पानी होता है, तो ये भी हमें इसके पानी को ख़त्म करना है। पानी पानी वाला लौकी का बिल्कुल भी रायता अच्छा नहीं बनता है फ्रेंड्स। आप इस तरीके से बनाइए, देखिए धीरे धीरे बिल्कुल इसका पानी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। हम इसको लो फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे। देखिए लौकी ने बिल्कुल पानी छोड़ना जो है स्टार्ट कर दिया है। धीरे धीरे हम इसको पकने देंगे, लगभग चार से पाँच मिनट इसी तरीके से लो फ्लेम पे हम इसको पका लेंगे। और ये बहुत ही जल्दी पक जाता है फ्रेंड, क्योंकि हमने इसको कद्दूकस कर लिया, बहुत ही छोटे पीसेस हो गए हैं इसके, तो इसको पकने में भी बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। और इसका पानी भी आप देखिए दो से तीन मिनट में बिल्कुल सारा पानी जो है इसका सूख जाएगा और ये बिल्कुल पक चुका है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको एक प्लेट में निकाल देते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए। Lauki ka rayta तो ठंडा ही अच्छा होता है, तो हम लौकी को बिल्कुल अच्छे से ठंडा होने देंगे और तब तक हम अपनी दही को रेडी कर लेते हैं। मैंने ढाई सौ ग्राम दही ले ली है फ्रेंड्स, और इसको अच्छे से हम इस तरीके से चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देखिए कितनी गाढ़ी दही है। और अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा फ्रेंड, मैंने इसको घर में ही पाउडर बनाया है, और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच काला नमक, और डाला है मैंने इसमें आधा छोटा चम्मच जो है लाल मिर्च पाउडर, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और कटा हुआ धनिया पत्ता। बस हमें इतनी ही चीज़ें चाहिए फ्रेंड्स, और इससे ही हमारा रायता जो है बिल्कुल टेस्टी टेस्टी रायता बन के तैयार होगा। फ्रेंड, ऐसे ही रेस्टोरेंट और होटल में ऐसे ही बनाते हैं, ढाबे में भी ऐसा ही रायता बनाता है। जब हम खाते हैं तो हमें लगता है इन्होंने बिल्कुल अलग तरीके से बनाया और मुंह में घुल जाने वाला रायता जो है इसी तरीके से बनता है। फ्रेंड्स, लौकी को कद्दूकस करके इस तरीके से उबालने से बिल्कुल रायता इतना टेस्टी बनता है। और आप जब भी चम्मच से इसको खाएंगे फ्रेंड्स, मुंह में डालेंगे बिल्कुल घुल जाएगा, आपको लगेगा ही नहीं कि इसमें लौकी डाला है कि हमने कुछ और डाला है। लौकी फ्रेंड बिल्कुल गल जाती है और, और इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है। हमने इसको सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये बिल्कुल restaurant style से हमारा जो है Lauki ka rayta बनके तैयार है। फ्रेंड्स अब हम इसमें छौंका लगाएंगे, लेकिन अगर आप ज़्यादा ऑयली खाना नहीं पसंद करती हैं तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन इसको अगर आप ऑयली खा सकती हैं तो आप ज़रूर इसमें तड़का लगाइए, बहुत ही इससे अच्छा टेस्ट हो जाएगा। मैंने सरसों का तेल लिया है, बहुत ही थोड़ा लिया है, आप देख सकते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लिया, बहुत ही थोड़ी मात्रा में मैंने लिया है सरसों का तेल। और मैंने लगभग एक चुटकी करीब इसमें डाली है हींग। जब तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तभी हम डालेंगे इसमें। और जीरा आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच राई और तीन से चार साबुत लाल मिर्च। फ्रेंड्स लाल मिर्च में आप बीच में कट लगा लीजिए, नहीं तो जब तड़का लगाएंगे तो ये उछलेगी और आप जल भी सकती हैं, तो बीच में से कट ज़रूर लगाइएगा। और इस तरीके से आप देखिए तड़के को हम अच्छे से लाल कर लेंगे। जब ये बिल्कुल अच्छे से लाल हो जाएगा तब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको लगाएंगे अपने रायते में छौंका। आप देखिए कितना ये टेस्टी लग रहा है फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। तो खाने में सोचिए ये कितना टेस्टी होगा, तो आप ज़रूर बनाइए इस तरीके से। अब हम इसको चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स, ताकि जो है राई जीरा सबका टेस्ट अच्छे से घुल जाए दही में और लौकी में, और हमारा जो है बिल्कुल restaurant style से Lauki ka rayta बनके तैयार। फ्रेंड्स आप देखिए इसको बनाइए और स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, आपका भी रायता बिल्कुल इसी तरीके से restaurant style से बनके तैयार होगा। अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, और अगर आपको बनाइए फ्रेंड्स, खाने के बाद जब पसंद आए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सब्सक्राइब करेंगे आपका एक भी रुपया नहीं लगेगा, लेकिन मेरे को हौसला मिलेगा, मैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए बनाकर लाती रहूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।